हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपनी यूट्यूब चैनल tricky education पर। दोस्तों आज मैं आपके लिए एक बहुत बड़ी अपडेट लेके आया हूं, जैसा कि ये लेटर रिसेंटली जारी किया गया है। ओके दोस्तों, सोलह दो I mean दो हज़ार इक्कीस को ये किया गया था, लेकिन साइट पर ये कल अपलोड किया गया है। ओके, वो आपको मैं लेटर दिखाऊंगा और उसका लिंक मैं नीचे दे दिया है, आप वहाँ जा कर के रीड कर सकते हो। ओके, याद रखना दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल देखा होगा तो वो सारी चीज़ आपको इसमें बताने वाला हूँ कि यानी कि सीबीएसई वालों की, यानी कि सीबीएसई बोर्ड के जो बच्चे हैं, जो अब यानी कि I mean कहने का मतलब यह है मेरा कि जो अब अप्लाई करेंगे, ओके, जो हो गया वो हो गया, याद रखना। और लेकिन जो कर चुके हैं उनकी भी जो कट ऑफ है वो किस हिसाब से बनेगी, यानी कि मेरिट लिस्ट के लिए आपसे किसी भी स्टेट से कर रहे हो, चाहे आंध्र प्रदेश, दिल्ली, तेलंगाना, गुजरात, कर्नाटक, नॉर्थ ईस्टर्न, किसी भी से कर रहे हो, यानी कि आपकी इस बार कैसे अब कट ऑफ बनने वाली है, तो वही चीज़ आपको इसमें बताने वाला हूँ। ध्यान से समझिएगा, ये बहुत अच्छी अपडेट है, I mean आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट सूचना है, क्योंकि मेरे पास कमेंट्स भी आते हैं कि सर हमने मार्क्स भर दिए, हमारा ग्रेड पॉइंट चलेगा या क्या चलेगा। ओके, तो वही चीज़ आपको दोस्तों मैं बताऊंगा, आपको वो लेटर भी दिखाने वाला हूं और उसका लिंक मैं नीचे दे दिया है, आप वहां जा करके उसे रीड कर सकते हो। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं और उसके बाद मैं आपको बताऊँगा। ओके, एक और इम्पोर्टेंट सूचना है वो भी आपको बताऊँगा, पहले मैं ये डिस्कशन कर देता हूँ, वो लेटर दिखा दूँ, उसके बाद बताऊँगा। चलिए देखते हैं। देखिए दोस्तों, ये है वो लेटर। ओके, देख सकते हो, government of India, ministry of communications, department of posts, okay, GDS selection, Dak Bhavan, Sansad Marg. आप यहाँ पे देख सकते हो न्यू दिल्ली। और देखिए ग्यारह मतलब सोलह दो दो हज़ार इक्कीस, यानी कि ये दोस्तों वैसे तो यानी कि सोलह तारीख को यानी कि यहाँ से ये मतलब इश्यू कर दिया गया, लेटर इश्यू किया गया है, लेकिन साइड पर ये कल ओके सत्रह तारीख को शाम को ये यहाँ पे शो कराने स्टार्ट हुआ है। मैं आपको बता भी दूंगा कि आपको किस साइट पर देखना है ये सारी चीज़ें। ओके, याद रखना, मैं आपको ये सारी चीज़ बता दूंगा दोस्तों किस साइट पर आपको देखनी है। जैसा कि आपको अगर वीडियो देखने का टाइम नहीं है तो आप खुद भी देख सकते हो, तो मैं अभी बता देता हूँ आपको, रूरल ओके पोस्टल एम्प्लॉयज़, आप उस साइट पर जा कर के चेक कर सकते हो। रूरल पोस्टल एम्प्लॉयज़ की जो gds की साइट है हमारी, उस पर जा कर के आप चेक सक-, कर सकते हो। यानी कि अगर कोई अपडेट आपको चाहिए तो यहाँ पर आपको ये आपको अपडेट मिल जाएगा। ओके, जो मैं आपको बताता हूँ सारी जानकारी वो उसी के माध्यम से बताता हूँ। ओके, तो उम्मीद करता हूँ आपको ये चीज़ भी समझ में आई होगी। चलिए हम स्टार्ट करते हैं और बताता हूँ दोस्तों। मैंने पूरा रीड कर रखा है, आप उसे कर लीजिए। ओके, मैं आपको केवल समझाऊंगा अब इसमें एक अकॉर्डिंग। देखिए क्या लिखा, to all chief ministers, general post masters, general managers, यानी कि ओके सी ई पी टी, यानी कि Mysuru C E P T unit at Hyderabad. Okay, देख सकते हो। और यहाँ हैदराबाद की जो बात आई है, मैं आपको बता दूँ, यहाँ से एक के लिए पहले क्लियर कर दूँ, आपका जो वेरिफिकेशन होता है और जो रीवेरिफिकेशन होता है वो हैदराबाद में ही होता है। ओके, याद रखना, आपका जो रीवेरिफिकेशन है वो हैदराबाद से किया जाता है। आपकी जो मेन ब्रांच है वो है हैदराबाद। ओके, आपको पता होगा कुछ बच्चों को, कुछ को नहीं पता होगा, तो इसलिए मैंने यहाँ बताना जरूरी समझा। ओके, चलिए अब मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ और बताता हूँ क्या लिखा है। देखिए, computing of mark of engagement as GDS in light of the grading system introduced by the CBSE.
ओके, जो ग्रेडिंग पॉइंट का था हमारा सिस्टम था उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। ओके, आप यहाँ पे आराम से इसे रीड कर लीजिए वीडियो को पॉज करके, नहीं तो मैं इसका लिंक दे दूंगा, आप वहाँ जाकर खुद भी रीड कर सकते हो। ओके, याद रखना दोस्तों इस बात के लिए, तीन मतलब ये तीन पेज का लेटर है, यानी कि मैंने तीनों उसमें सारी चीज़ दे रखी हैं, आप वहाँ जाकर खुद भी रीड कर लीजिए। चलिए तो मैं आपको सीधे से समझाता हूँ, मैंने पूरा रीड कर रखा है यहाँ पर, मैं आपको अब यहाँ से बताता हूँ। ओके, याद रखना। तो ये हमारा लेटर है, यहाँ पर ये कहा गया है कि ये मान चलिए, चलिए मैं आपको पहले दिखाई दूँ, वो भी पेज दिखा दूँ, उसी के माध्यम से समझा। दोस्तों हमारा एक पेज ये है, दूसरा ओके, यहाँ पे आप समझ सकते हो। अब मैं आपको यहाँ से बताता हूँ। ओके, याद जैसे मान चलिए ग्रेड आपकी ए वन है, ओके, तो आपका ग्रेड पॉइंट क्या हुआ टेन, याद रखना। और मल्टीप्लिकेशन फैक्टर क्या माना गया यहाँ पे, अगर नाइन पॉइंट फाइव, याद मेरी बात समझ ध्यान से दोस्तों, अगर आपका ए टू है तो आपका ग्रेड पॉइंट नाइन हुआ और आपका मल्टीप्लिकेशन फैक्टर हुआ नाइन पॉइंट फाइव, और इसमें जो I mean multiplication किया जाएगा, डिवाइडेशन किया जाएगा, वो होगा वन पॉइंट फाइव। ओके, का आपका ये one point five multi I mean dividation से आपका ये पूरे फैक्टर निकाला जाएगा। ओके, याद रखना इस बात के लिए। तो इस बात के लिए बता दूंगा आपको भरना क्या है उसमें, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ से मान चलिए अगर आपका ए वन ग्रेड है तो आपको ग्रेड नहीं भरना है यहाँ पर, ये बात अच्छे से दिमाग में रख लीजिए। ओके, आपका ग्रेड पॉइंट ये मतलब जैसे कि बच्चे कुछ भर देते हैं ए वन के हिसाब से टेन, वो भी नहीं करना है आपको, उसमें वन पॉइंट फाइव का I mean divide कर करके तब का यहाँ से ये भरना। अगर आपका ए वन है टेन सी जी पी, आपको नाइन पॉइंट फाइव उसमें भरना है। ओके, अगर ए टू है और आपका नाइन है ग्रेड पॉइंट तो आपको नाइन पॉइंट फाइव भरना है। ओके, अगर बी वन है आपका, अगर आपका एट है ग्रेड पॉइंट तो आपको भी नाइन पॉइंट फाइव भरना है। ऐसा यहाँ पे रेशियो दे रखा है। ओके, याद रखना। तो ये फैक्टर जो दिखा रहा हूँ मैं, मतलब आपको ये उससे उसके अकॉर्डिंग I mean अगर आपके उसके ऊपर नाइन पॉइंट फाइव है, नाइन पॉइंट फोर है, तो वहाँ डिवाइडेशन करके तब आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पर भरनी है। ओके, याद रखना दोस्तों। तो वहाँ पर आपकी जो है वो मल्टीप्लिकेशन फैक्टर ये आपका यहाँ मान्य किया जाएगा, इसी के अकॉर्डिंग आपको वहाँ पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। यानी कि जितने भी हमारे यहाँ जो C B S E board वाले बच्चे हैं उनके लिए बता रहा हूँ, जिसका सी जी पी उनका जो बनता है टेन सी जी पी, यानी कि आप समझ सकते हो, यानी जो बच्चे होंगे उनके लिए मैं यहाँ पर बता रहा हूँ। ओके, तो इस बात के लिए अच्छे से माइंड कर लीजिए कि आपका जो है आई सिलेक्शन किया जाएगा अब, तो आपका वो सिलेक्शन किया जाएगा मल्टीप्लिकेशन फैक्टर के अकॉर्डिंग। ओके, ये लेटर जो दोस्तों परसों रिसेंटली जारी किया गया था, लेकिन साइट पर कल यहाँ से अपलोड कर दिया गया है। और मैं आपको साइट बता चुका हूँ, रूरल पोस्टल एम्प्लॉयज़, आप वहाँ जा कर के चेक कर सकते हो खुद भी। ओके, यानी कि रूरल पोस्टल एम्प्लॉयज़ की जो gds की साइट होती है उस पर जा कर के आप खुद भी चेक कर लीजिए। ओके, आपको सारी जानकारी वहाँ से मिल जाएगी। वहाँ डेट पड़ी होगी, सत्रह तारीख का लेटर वहाँ पर ऊपर शो करा रहा होगा, लेकिन अगर लेटर खोलोगे तो आपको सोलह दो दो हज़ार इक्कीस देखने को मिलेगा। ओके, याद रखना। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये चीज़ समझ में आई होगी अच्छे से कि आपका जो सिस्टम है, I mean कहने का मतलब है आपका जो सिलेक्शन है अब वो किया जाएगा आपको यानी कि मल्टीप्लिकेशन फैक्टर के आधार पर। ओके, याद रखना इस बात। अब आप ऐसा नहीं करोगे कि जैसे मान चलिए अगर आपका ए वन है ग्रेड, ओके, वो आपका nine point five C G P है तो आप वहाँ पचानवे परसेंट नहीं भर सकते हो। ओके, याद रखना दोस्तों, आप वहाँ पर नाइन्टी फाइव परसेंट नहीं भर सकते हैं बच्चों, उनका जो है सारा का सारा मल्टीप्लिकेशन फैक्टर के बेस पर ही आपका सिलेक्शन किया जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपकी ये चीज़ समझ में अच्छे से आ गई होगी। दोस्तों मैं कह चुका हूँ, मैंने पूरा पढ़ लिया है, आप खुद भी जा करके उसे रीड कर लीजिए पूरे उसको लेटर को। ओके, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। चलिए थोड़ा सा लास्ट और मैं दिखा दूँ वो यानी कि आपको पेज। ओके, उसके बाद देखिए, और नहीं तो आप खुद भी समझ लीजिए। देखिए क्या लिखा, where communication grade points average, यानी कि जो ऑफ है C G P A is also provided the marks will arrived at by multiplying okay the C G P A by. और देखिए where individual grades in each subject as well as C G P A is given, the higher of the two marks will be taken. Okay, where two or more and candidates have equal marks, the candidates having the higher age. अगर ध्यान रखना, एक चीज़ बता दूं, अगर आपके समान है मार्क्स, यहाँ पे जो लिख रखा है इस पॉइंट में, कि अगर आपके मतलब किसी बच्चे के अगर मतलब जो हमारी यानी सी जी पी ए समझ सकते हो, यानी कि जो ग्रेड पॉइंट या मतलब जो भी है, अगर उसका बच्चे का नाइन पॉइंट फाइव है और आपका भी नाइन पॉइंट फाइव है, तो मान चलिए कि एज के अकॉर्डिंग आपका फिर सिलेक्शन किया जाएगा। अगर जिसकी एज ज़्यादा होगी उसी का यहाँ पर सिलेक्शन किया जाएगा। ओके, उसी का सिलेक्शन किया जाएगा। इस बात के लिए माइंड रख, मतलब अच्छे से दिमाग में रख लीजिए। यहाँ देखिए बाकायदा उसने बोल रखा है। ओके, इस लाइन को पढ़ोगे तो आपको सारी चीज़ें पता पड़ जाएगी। और स-, और देखिए आगे थोड़ा सा और मैं समझाता हूँ, यहाँ पर कुछ पॉइंट अगर समझाने के हों तो यहाँ पर पहले आप खुद भी अच्छे से समझ लीजिए उसे। ओके, और मैंने जो बता दिया है वही चीज़ इतनी सारी दे रखी है, आपको ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपका मन है अगर संतुष्टि नहीं है तो आप वहाँ पर जा कर के पढ़ सकते हो। चलिए अब हम आगे देखते हैं। ओके, और चलते हैं वापस ऑफिस साइड पर, और आपको और कुछ बताता हूँ इंपॉर्टेंट है जो आपके लिए सूचना वो आपको बताता हूँ। तो देखिए दोस्तों, हम वापस आ चुके हैं अपनी साइट पर। तो मैं आपको वही बताऊंगा, जितने बच्चे अभी ये भरेंगे आंध्र प्रदेश, दिल्ली, तेलंगाना या अदर स्टेट्स के जो हमारी वैकेंसियाँ आने वाली हैं, या फिर एमपी की आने वाली है, यूपी की आने वाली है दोस्तों, तो उसमें बच्चे यानी क्या करेंगे, इसी के अकॉर्डिंग सीबीएसई बोर्ड वाले बच्चे अब भरेंगे। ओके, और दिल्ली का चल रहा है तो उन बच्चों से अगर देख रहे हैं वीडियो तो मैं आपको इसीलिए बताना जरूरी समझा, क्योंकि लेटर जारी किया गया है आप ही लोगों के लिए। ओके, याद रखना, तो आपको कोई डाउट नहीं रहना चाहिए इसमें। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये सारी चीज़ समझ में आई होगी। ओके दोस्तों, तो बस आज के लिए बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।